नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे पैसेंजर ट्रेनों के परिचालन को लेकर। देश में Corona की दस्तक के बाद से मानो जनजीवन स्थिर हो गया था। सबसे ज़्यादा लोगों को असर रेलवे के बंद होने के बाद पड़ा। अब जब Corona के मामलों में कमी आई है तो ट्रेनों का परिचालन तो शुरू हुआ है, लेकिन अब लोगों की मांग है कि पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जाए। इधर ट्रेनों के परिचालन को लेकर पूर्व मध्य रेलवे के अंतर्गत Bihar और Jharkhand के सभी ट्रेनों को चलाने की तैयारी शुरू हो गई है। इसको लेकर बोलते हुए मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Rajesh Kumar ने बताया कि छियासी और ट्रेनों का परिचालन शुरू करने का प्रस्ताव Railway Board को भेजा गया है। इधर यात्रियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए 20 नई लोकल MEMU और DEMU पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन अगले एक से दो दिनों के बीच में शुरू करने की बात कही गई है। आपको बता दें कि रेलवे सभी रूट पर पहले से ही चलने वाली सभी लोकल ट्रेनों के साथ ही बची हुई express ट्रेनों को शुरू करने को लेकर तैयारियों में जुटा हुआ है। इस दौरान बोलते हुए ईसीआर के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Rajesh Kumar ने बताया कि 86 और ट्रेनों को फिर से चलाने के लिए Railway Board से अनुमति मांगी गई है। इसके साथ ही 30 जोड़ी लोकल ट्रेनों का परिचालन एक ही दिन शुरू करने की तैयारी चल रही है। उन्होंने यह भी कहा कि रेलवे की ओर से लंबी दूरी की अधिकांश ट्रेनों का परिचालन शुरू हो चुका है। उन्होंने बताया कि ईसीआर के तहत Corona काल से पहले 307 जोड़ी मेल एक्सप्रेस तथा 190 जोड़ी पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन किया जाता था। Corona के बाद ईसीआर के विभिन्न स्टेशनों के द्वारा दो सौ उनासी जोड़ी मेल एक्सप्रेस तथा चौहत्तर जोड़ी पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है। आपको बता दें कि प्रदेश में लोकल ट्रेनों को चलाने के लिए दैनिक यात्री काफ़ी दबाव बना रहे हैं। लोकल ट्रेनें चलाने की मांग को लेकर पटना आरा रेलखंड के सदीसोपुर स्टेशन पर सोमवार को लोगों ने दो घंटे तक MEMU ट्रेन को रोक कर रखा, रेल यातायात बाधित किया। मंगलवार को भी दैनिक यात्रियों ने इसी स्टेशन पर दो MEMU ट्रेनों को रोककर नई दिल्ली हावड़ा मुख्य रेल लाइन पर यातायात को बाधित किया। परिस्थितियां जैसे जैसे सामान्य हो रही है, यात्रियों की मांग एवं उसकी सुविधा हेतु अनारक्षित पैसेंजर ट्रेनों का भी परिचालन शुरू किया जा रहा है। आपको बता दें कि प्रदेश में कोविड टीकाकरण अभियान तेजी से किया जा रहा है। इसमें लोग बड़ी संख्या में वैक्सीनेशन भी करवा रहे हैं। ऐसे में हालात में ट्रेनों का परिचालन Corona स्पेशल ट्रेन ही की है और इसका किराया भी सामान्य किराए से अधिक है। रेलवे में मौजूदा नियम के बारे में बताया जा रहा है कि यह इतनी जल्दी खत्म नहीं होगा। यह भी कहा जा रहा है कि यह काफ़ी हद तक टीकाकरण अभियान के पूरा होने और तीसरी लहर का खतरा टलने पर निर्भर करेगा। आपको बता दें कि पैसेंजर ट्रेनों से बड़ी संख्या में रोज दैनिक कार्य करने वाले यात्री एक शहर से दूसरे शहर में जाते हैं। अगर हम खास करके पटना और गया और पटना से मुगलसराय के रूट की बात कर लें तो इन दोनों रूटों में सबसे ज़्यादा यात्रा करने वाले लोग मिल जाएंगे। पटना से गया जाने वाले और पटना गया पीजी में व्यापारी से लेकर सरकारी कर्मचारी तक यात्रा करते हैं। इधर पटना मुगलसराय रूट पर भी लोग यात्रा करते हैं। अब जब प्रदेश में पेट्रोल डीजल के दामों में वृद्धि हुई है तो प्राइवेट गाड़ियों की भी किराया बढ़ा है। ऐसे में यात्रा करने में दोगुना खर्च वहन करना पड़ता है। ऐसे में अब दैनिक यात्री पैसेंजर ट्रेनों के बहाल करने की मांग कर रहे हैं। हालांकि रेलवे भी ट्रेनों के परिचालन की बात कह रहा है, लेकिन कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा। तो ऐसे में अब यह देखना दिलचस्प है कि भारतीय रेलवे कितनी जल्दी पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन शुरू करती है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।